दोस्तों, पिछले कल अमेरिका की तरफ से एक ऐसी रिपोर्ट निकलकर सामने आई है जिससे एक बार फिर ये साबित हो जाएगा कि ये वेस्टर्न देश कितने बड़े दोगले हैं। ये देश पिछले एक साल से जिस चीज को लेकर भारत पर इल्जाम लगाते आ रहे हैं, पिछले कल ये देश खुद वही काम करते हुए पकड़े गए हैं। दरअसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि Ukraine युद्ध से पहले Russia का सारा क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन और जर्मनी जैसे वेस्टर्न देश ही खरीदा करते थे, जिसका यूज इन सभी देशों में फ्यूल से लेकर इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए हुआ करता था। ये देश अपने इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स में ऑयल एंड नेचुरल गैस से स्टीम प्रोड्यूस करके और इस स्टीम से टरबाइन को मूव करवाकर उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन Ukraine वॉर के स्टार्ट होने के बाद सभी वेस्टर्न देशों ने Russia के ऊपर ना सिर्फ तेरह हजार से भी ज्यादा सैंक्शंस लगा दिए, बल्कि उसे स्विफ्ट पेमेंट सिस्टम से भी बाहर कर दिया। और इस तरह से वेस्टर्न देशों ने Russia से अपने ट्रेड रिलेशंस को तोड़कर Russia से ऑयल और गैस के इंपोर्ट्स को ही बिल्कुल बंद कर दिया। अब जाहिर सी बात है कि Russia के ऑल्टरनेटिव के तौर पर इन देशों को सऊदी अरेबिया और यूएई जैसे देशों से अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए उनसे नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करना चाहिए था, लेकिन ये देश ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर रहे। एक डेटा के हिसाब से वेस्टर्न देशों की तरफ से गल्फ देशों को क्रूड ऑयल को लेकर अभी तक उस लेवल के ह्यूज ऑर्डर्स नहीं दिए गए हैं जिस लेवल तक के ऑर्डर ये देश एक समय पर Russia को दिया करते थे। अब ये सोचने वाली बात है कि जब Russia और गल्फ देशों से ये वेस्टर्न देश ऑयल परचेज कर ही नहीं रहे तो आखिर इनके यहाँ ऑयल और नेचुरल गैस आ कहाँ से रहा है। और इसी चीज को जानने के लिए अमेरिका के एक टॉप प्राइवेट रिसर्च एजेंसी ने हाल ही में इसके ऊपर रिसर्च की है और इन देशों की एनर्जी रिलेटेड इंपोर्ट्स को जानने की भी कोशिश की है, क्योंकि बिना क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के ये देश ज्यादा दिनों तक इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं कर सकते। और जब ये रिसर्च की गई तो इसके रिजल्ट में बहुत ही हैरान कर देने वाले नतीजे सामने आए हैं, जिससे रिलेटेड द इंडियन एक्सप्रेस के एक न्यूज आर्टिकल का स्क्रीनशॉट आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके अकॉर्डिंग एक अमेरिकन स्टडी में ये पाया गया है कि Ukraine युद्ध शुरू होने के बाद अमेरिकन और European कंपनीज Russia से क्रूड ऑयल के बजाय न्यूक्लियर एनर्जी रिलेटेड प्रोडक्ट्स ज्यादा परचेज कर रही है और पिछले एक साल में 1.7 बिलियन डॉलर्स के nuclear energy products already Russia से परचेज किए जा चुके हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Russia Ukraine युद्ध से पहले वेस्टर्न देशों के न्यूक्लियर प्लांट फैसिलिटीज में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए फ्यूल का एक बड़ा हिस्सा Russia से ही आता था, जैसे कि iodine, caesium, strontium, even uranium तक ये अमेरिकन और European कंपनीज Russia से ही परचेज किया करती थी। और इसलिए Russia Ukraine युद्ध शुरू होने के बाद इन देशों ने अपने फायदे को देखते हुए Russia के क्रूड ऑयल और गैस के ऊपर तो सैंक्शंस लगा दिए, लेकिन इन देशों ने nuclear fuel प्रोडक्ट्स को अपनी सैंक्शंस लिस्ट से बाहर रखा ताकि इन कंपनीज को Russia से इंपोर्ट करने में कोई भी परेशानी ना आए। एक डेटा के हिसाब से अकेले अमेरिका ने पिछले साल लगभग 87 मिलियन डॉलर के nuclear fuel और बाकी के अलाइड प्रोडक्ट्स Russia से इंपोर्ट किए थे, जो कि साल 2021 में सिर्फ 69 मिलियन डॉलर्स के थे, यानी कि यूक्रेन वॉर के बाद ये नंबर घटने की जगह उल्टा बढ़ा है। यूरोप की बात करें तो पिछले साल यूरोप के देशों ने भी लगभग 17 परसेंट ज्यादा nuclear fuel Russia से इंपोर्ट किया है और लगभग पूरे यूरोप के 15 देशों का 35 परसेंट nuclear fuel Russia से ही आ रहा है। ये देश ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इन देशों में न्यूक्लियर प्रोडक्ट्स की इनरिचमेंट Russia से काफी कम होती है और Russia के न्यूक्लियर प्रोडक्ट्स इन देशों की कंपनीज को सस्ते दामों पर मिल जाते हैं। इतना ही नहीं, इस रिपोर्ट में यह भी लिखा है कि Russia की सबसे बड़ी न्यूक्लियर एनरिचमेंट कंपनी रोसाटम यूरोप के लगभग 10 और देशों में 33 नए न्यूक्लियर रिएक्टर लगाने का काम कर रही है और डायरेक्टली इस कंपनी का नाम ना आए इसलिए ये सब वेस्टर्न देश इस कंपनी की सब्सिडरीज कंपनीज के साथ डील करते हैं। और यूक्रेन युद्ध शुरू होने के बाद अभी तक न्यूक्लियर गुड्स के लिए इस कंपनी के साथ ऐसे ही अमेरिकन और European companies 2.2 बिलियन डॉलर्स की डील कर चुकी है और आने वाले एक दशक में ये अमाउंट 200 बिलियन डॉलर्स को भी पार कर जाएगा। रॉयल यूनाइटेड सर्विस इंस्टीट्यूट, जो कि एक लंदन बेस्ड थिंक टैंक है, इसका तो ये भी कहना है कि ये फिगर उम्मीद से और भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि ट्रांसपेरेंसी ना होने की वजह से एक्यूरेट डाटा ट्रैक कर पाना काफी हार्ड है। यहाँ तक कि खुद यूक्रेन भी कई बार वेस्टर्न देशों से रशियन कंपनी रोसाटोम के ऊपर सैंक्शंस लगाने की मांग कर चुका है। यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जेलेंस्की कई बार अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन को इस कंपनी के साथ बिजनेस रिलेशंस को एंड अप करने की रिक्वेस्ट कर चुके हैं, लेकिन अपने फायदे के लिए ये सभी दोगले देश ना तो इस कंपनी के ऊपर सैंक्शंस लगाते हैं और ना ही इस कंपनी के साथ अपने इंपोर्ट्स को कम करते हैं। उल्टा ये देश भारत को Russia के साथ अपने रिलेशंस को लिमिटेड करने की सलाह देते हैं और Russia से ऑयल इंपोर्ट करने के लिए मना करते हैं। खैर, क्या आप लोग मानते हैं कि इतने सैंक्शंस लगाने के बाद भी Russia इन देशों को अपने nuclear fuel एक्सपोर्ट करके सही कर रहा है या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले ASV knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।